करीब आठ साल से बंद पड़े पटना के गोलगर अब पटना वासिओ के लिए तयार हो चुका है आपको बताए कि एतिहासिक धरोहर बिहार की पटना का गोलगर अब आम जनता के लिए खुल गया है गोल घर का compound खुला हुआ था गोल घर में जो पार्क बने हुए है वो आम जनता के लिए खुले हुए थे लेकिन गोल घर की जो सीडिया थी वो पिछले 8 सालों से जरजर हुई थी लेकिन अब उन सीडियों को बना कर पूरी तरीके से हाइटेक कर दिया गया है उन सीडियों प पटना के गोल घर का फिर से बनाया गया है रिनुएशन किया गया एक तरीके से कहाँ देतो इस गोल घर की खासियत और गोल घर को नेहारने के लिए बिहार के कोने कोने से लोग बिहार के राजदानी पटना पहुंसते हैं लेकिन पिछले आठ सालों से लोगों ने गोल घर के शिर्स भाग यानि सबसे उपरी भाग पर चड़कर पटना के नजारे को नहीं देखा हैं लेकिन अब ये जो दूरिया थी पटना के नजारा देखने की वो अब दूरिय कम हो गई हैं क्योंकि गोल घर अब पूरी तरीके से उनकी सेडियों को बना लिया गया है और ये तस्वीरें है इस वक्त अपने स्क्रिन पर दिखा रहे हैं जहां पर ये तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं जहां पर वंदना प्रेशी जो हैं उन्होंने इस तस्वीर को शेर किया है ट्विटर के माध्यम से और उन्होंने लिखा है कि गोल घर अब पूरी तरीके से आर्ट एंड कल्चर के गर्वग्री जो है उसे भी पुरी तरीके से रिनुवेशन कर दिया गया है और इसमें लोग अब आराम से घूम फिट सकते हैं और जल्द ही लोगों के बीच होगी पटना के गोलगर और वहां से आप सीड़ियों से चड़के पटना के नजारे को निहार सकते हैं 237 साल हो चुका है पटना के गोलगर का और ऐसा कोई दिन नहीं है जहां पे बिहार के तमाम जिलों से लोग पहुंचते हों बिहार की राजधानी पटना पहुंचते हों और एक बार गोलगर का नजारा ना देखते हों पिछले आठ सालों में गोलगर के शिर्च भाग पे से गोलगर को हाइटेक कर लिया गया है सन 1786 में कप्तान जॉन गार्ष्टिन द्वारा ये गोलगर बनाया गया और गोलगर को उस जमाने में भंडार ग्री के तौर पर यूज किया जाता था संयोग से गोलगर को कभी अपनी अधिक्तम छमता तक नहीं भरा गया था क्योंक गोलगर के कई स्थानों में सेख है जहां नागरिक शहर के सोरगुल से दूर एकांत में आ बैठते हैं और पिछले आठ सालों से गोलगर में लोग पार्क में जाते थे लेकिन गोलगर की सीडिया नहीं चड़ पाते थे लेकिन अब आर्ट एंड कल्चर के द्वारा इसे प सीडियों को बना दिया गया है अब सीडियों से लोग चड़ेंगे और पटना के मनोरम द्रिश्य का नजारा लोग उठा सकेंगे तो जल्द ही पटना का गोलगर आप सब के लिए तयार हो जाएगा जुड़े रही है दबिहार टॉप के साथ बहुत बहुत धन्यवाद